नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति यादव। साथ यहाँ के विधायक Dhirendra Singh मौजूद हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे और जानना चाहेंगे कि आखिर जो बीजेपी नारा लगा रही है 80 सीट जीतने का उत्तर प्रदेश में, ये कितना सच है? क्या बीजेपी इस जीत की तरफ कितना आगे बढ़ चुकी है? जनता का क्या मन है?
देखिए, जनता का मन तो जनता आपको बेहतर बताएगी, लेकिन जो 80 का नारा दिया जा रहा है, मैं समझता हूँ कि 2017 से पहले उत्तर प्रदेश के जो हालात थे, वो कानून व्यवस्था हो या डेवलपमेंट की हम बात करें या फिर किसानों की हम बात करें, जो समस्याएं पुरानी सरकारों ने पैदा की थी, तो एक आमूलचूल परिवर्तन हम 2017 के बाद उत्तर प्रदेश में देखते हैं। और आज हम इसीलिए 80 सीट की बात करते हैं उत्तर प्रदेश में। यहाँ की 25 करोड़ आवाम की खुशहाली के जो रास्ते उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बनाए, निश्चित तौर से एक विश्वास जनता का जो हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री में है, वह उत्तर प्रदेश को भारतीय जनता पार्टी के खाते में 80 सीट निश्चित तौर पर डालेगा, इसमें किसी को संदेह नहीं होना चाहिए।
इस बार क्या क्या मुद्दे हैं जनता के लिए?
नहीं, जनता के सामने तो मुद्दे हैं ही, हम लोग विकास पर वोट मांग रहे हैं। अगर हम अपने ज़िले का उदाहरण लें तो ये वही ज़िला है जहां 2017 से पहले तत्कालीन सरकारें किसानों के नाम पर लूट मचाती थीं। यहाँ बड़े-बड़े उद्योगपति और बिल्डर जिन्हें गुंडे परेशान करते थे, यहाँ से निवेश दौड़ने लगा था, दूसरे प्रांतों को जाने लगा था। तो आज दुनिया भर के निवेशक इस जनपद में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो ये कोई छोटा मुद्दा नहीं है। लोगों में एक विश्वास की भावना कायम हुई है। जो महिलाओं की सुरक्षा का विषय है वह आज इस जिले में एक मुद्दा है। जो योगी जी के समय में जिस तरीके से हर वर्ग को सुरक्षा मिली है, तो ये इन मुद्दों के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। और यहाँ दुनिया का, एशिया का एक बहुत बड़ा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट मेरी विधानसभा में बनने जा रहा है, मेडिकल डिवाइस पार्क वहाँ आ रहा है, फिल्म सिटी एक मुंबई की तर्ज पर बनने जा रही है, जो इस उत्तर प्रदेश की जीडीपी का एक बहुत बड़ा हिस्सा तय करेगी। कुल मिलाकर यहाँ जो योजनाएं लाई जा रही हैं वह उत्तर भारत के नौजवानों के भविष्य के लिए, उनके रोजगार के लिए लाई जा रही हैं। तो मैं समझता हूँ इन सारी बातों को यहाँ की जनता समझती है और गौतम बुद्ध नगर से एक संदेश जाएगा इस पूरे देश के लिए, और हम उत्तर प्रदेश में 80 सीटों के साथ उन्हें मोदी जी को देश का प्रधानमंत्री बनाने के लिए कृत संकल्पित हैं।
सुरक्षा से जुड़े कई मुद्दे सामने आ रहे हैं, अभी भी कई जगहों पर लोगों की मारपीट का वीडियो सामने आ रहा है, तो सुरक्षा आप किस तरीके से, अगर आप फिर जीतती है बीजेपी तो इसको कैसे टैकल करेगी?
देखिए, योगी जी ने जो कानून व्यवस्था का मॉडल हमारे प्रदेश को दिया है उसकी कई मुल्कों ने सराहना की है, कई देश के प्रधानमंत्रियों ने, और आज अन्य प्रांतों के लोग भी योगी मॉडल जो है कानून व्यवस्था का, उसके लिए पूरे देश में योगी जी को अपना आदर्श समझते हैं। जो छोटी मोटी घटनाएं आप बता रही हैं, ये हो सकता है हो जाती हों, लेकिन कुल मिलाकर आज है कमिश्नरी व्यवस्था है, हर चौराहे पर आपको पुलिस नजर आती है और काफी कमी 2017 के बाद यहाँ अपराधों में आई है। मेरे क्षेत्र में ही लगातार 35 लूट की घटनाएं समाजवादी पार्टी के समय में हुई थी और जिस दिन से योगी जी की सरकार आई है कोई लूट की घटना उस क्षेत्र में नहीं हुई। तो कुल मिलाकर कानून व्यवस्था हमारे उत्तर प्रदेश की पूरे देश के लिए और दुनिया के लिए मॉडल बन चुकी है और आने वाले समय में हम आश्वस्त करते हैं प्रदेश और इस जनपद की जनता को कि वो निश्चिंत रहें, उनकी सुरक्षा का दायित्व हम लोगों के ऊपर है।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बातचीत के लिए। आप देख रहे थे हमारे साथ विधायक Dhirendra Singh थे। मैं ज्योति यादव, Uttar Pradesh Times के लिए नोएडा।